वल्कम तू नित्या क्लासेश लर्णिंग तुदे लीडिंग टुमारो प्लीज सब्सक्राइब आर यूट्यूब चैनल एंड डोंट फोर्गेट तो प्रेस बेल आइकन फोर दी लेटेस्ट वीडियो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में औ और मैं लली धमानी आपके लिए खबर लेके आया हूँ कि बहुत सा अफ़ा मचा हुआ है लेकिन दोस्तों इसके अलावा में एक और प्रूफ आप आपको दे रहा हूं जिससे यह आप जान पाएंगे कि जो हमारा Alta Grade का पेपर है वो हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो दोस्तो इस ही के मदेनेचा चलते हुए हम आते हैं अलाबाद सिटी के पेपर पेपर है पेज निमबर 6 इलाबाद यूवा और जहां तारिक डिली है शनिवार 21 युलाई 2018 तो दोस्तो इस पेपर के बारे हम बात करता हूं मैं और इस पेपर के बारे में बात करके हम चलते हैं आगे और इस पेपर में थोड़ा से नीची आ जाई है कि जहां पर कुछ खबर दी हुई है उसको पढ़ लेते हैं हम तो यहां पर देखिए लिखा है साफ साफ यहां यहां लिखा है देखे साफ आपको देख पा रहे होंगे कि एल्टी ग्रिड शिक्षक भरती के लिए साड़े साथ लाग से अधिक आवेदन आए हैं कुल 15 विशों में एल्टी ग्रिड शिक्षक के दस हजार से अधिक पद के लिए भरती होगी जो 19 जुलाइक होगी दोस्तो उत्रप्रदेश लोग सेवा आयोग परिक्षा की तैयारियों को अंतिमरूप देने में लगा है एक दो दो दिन के भीतर प्रवेश पत्र जारी किया जाए यानि हमने पहले भी बताया था अपनी प्रवेश वीडियो में कि जो आवेदन पत्र जो प्रवेश पत्र हैं वो 22 तारिक तक रिलीज हो जाएंगे तो शुक्रवार को आयोग में नोडल ऑफिसरों की बैटक भी आयोज़त की गई है जिसे परिक्षा के संचालन के मद्दनेजर आवशक निदेश जारी किये गए एल्टी ग्रेट शिक्षक भरती को लेगर लगाता ब्रहम की इस्तिति बनी हुई है अब भयाती उल्ट पोई में हैं की आयोग निद्दरतुदी पर परिक्षा क्रापाएगा कि नहीं करापाएगा लेकिन आयोग ने इस्तर पर तैयारी पूरी कर लिए-परिक्षा के लिए-प्रिक्रिय आ के लिए 7지만 अवि दिन किये अभ्यहारती जो ए परिक्षा प्रदेश के 49 जिलों में आयूत की जाएगी हर जिले में एक नोडल आफिसर की नियुक्ति की गई है आयोग ने सचीव जगदीश ने बताया कि शुक्रवार को आयोग में सभी जिलों के नोडल आफिसरों के अथाथ बैटक की गई परिक्षा का सैकुशन संपर कर करने के लिए नोड़ आफिसरों को आविशक दे दिये गए हैं एक दो दिन के भी तरह ब्यारतियों के प्रविशन जो आयोग की अपलोड कर दिये जाएंगे एक नियुवन यहां पर है कि यहां बहुत इस्ट्रिक्ट जो है यूपी पीसी ने कर दिया है क्या कि एल्टी घ इस बारे में आयोग के सचिव जग्दी ने बताया कि अभी पिरश्बतर ही जारी नहीं हुए तो रोल लंबर का और सेंटर का कहां से अवन्टित हो जाएंगे कहा कि जो लोग परिक्षा को प्रवावित करने के उद्देश सफ़ा फैला रहे हैं आयोग की और से उनके खिल मांग की जाएं तो दोस्तों यहां पर इस्तिती शाफ है कि आप किसी भी अफ़ा में ना पढ़ें पेपर जो आपका एक्जाम है 29 तारिक को ही है उसकी तैयारे डहिंग से शुरू कर दें और कोई भी मैं और लोगों से भी जो निविदन करूँगा कि कोई वाटसप पे य तो प्लीज हमें comment box में जरूर लिखें और दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है सबसे पहले मैं वीडियो यह लेकर आया हूँ तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe जरूर करें like, share, comment जरूर करें और अपने दोस्तों को भी इसको forward करें दोस्तों wish you all the best और कोई भी news मि video